नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि आप महिला हैं या पुरुष हैं, आप कैसे खुद चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल से घर बैठ के कि आप इंडियन आर्मी की किस ट्रेड के लिए और भर्ती देखने के लिए एप्लीकेबल हैं या नहीं हैं। चाहे आपका आपके लिए हाइट में डाउट हो, वेट में डाउट हो, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में डाउट हो डाउट हो या फिर आपके लिए किसी भी सब्जेक्ट में डाउट हो, तो आपके लिए कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को देखने के बाद में आप खुद अपने मोबाइल से अपने हाथों से ये पता लगा पाएंगे कि आप इंडियन आर्मी की भर्ती के लिए एप्लीकेबल हैं या नहीं है और आपके लिए कितनी हाइट चाहिए, कितना वेट चाहिए, मतलब आपके लिए ए टू जेड भर्ती के बारे में इस वीडियो में डिटेल में देने वाला हूं। और आपके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि आपको लाइव प्रूफ दूंगा, इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर आपको खुद दिखाऊंगा कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। और मतलब इस वीडियो के देखने के बाद में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आप खुद ब खुद अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मोबाइल में गूगल में आना और आपको यहाँ पर सर्च करना है W W W dot join Indian army dot N I C dot in. जैसा कि यहाँ पर लिख के आ चुका है, अब मैं केवल यहाँ पर एंटर कर दूंगा, फिर आपके सामने इंडियन आर्मी की जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी, जिसके बाद में आप पता लगा सकते हैं कि आप खुद पता लगा सकते हैं कि आप भर्ती के लिए एप्लीकेबल हैं या नहीं है। तो यहाँ पर थोड़ा दोस्तों थोड़ा सर्चिंग में टाइम लग रहा है क्योंकि नेट स्लो है, तो मैं यहाँ पर वीडियो को पॉज कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको ये कैप्चा इमेज डालनी है, जैसे यहाँ पर seven two five seven nine one four मैंने इंटर कर चुका हूँ। उसके बाद में आपको इंटर वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। इंटर वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से इंडियन आर्मी का जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर सामने आ जाएगी। फिर आपको जाना है जे सी ओ आर लॉगिन पे और आपको क्लिक करना है यहाँ पर एलिजिबिलिटी पे। एलिजिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से जो है वो पेज खुल के आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको अपनी पूरी डिटेल भरनी पड़ेगी। दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पर डिटेल पहले से ही भर के रखी है। मैं आपको बता दूंगा पूरी डिटेल स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पर स्टेट में आपके लिए अपना स्टेट कर देना है। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो मैंने उत्तर प्रदेश लिख दिया है। मेरी डिस्ट्रिक्ट आगरा है, मैं आगरा का रहने वाला हूँ तो यहाँ पर मैंने आगरा लिख दिया है। यहाँ पर आप अपनी तहसील लिख देंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ हो जाएगी। जैसे मेरी डेट ऑफ बर्थ पाँच फरवरी दो हज़ार दो है तो मैंने उसके लिए भर दिया है। फिर मैंने अपनी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू कर दिया है। मैंने अभी अभी क्वालिफिकेशन जो है पिछले साल ही टेन प्लस टू पास किया, इसीलिए मैंने पास पे क्लिक किया है। अगर आप अपीयरिंग है या आपने सब्जेक्ट मतलब पेपर दे रखे हैं तो आप अपीयरिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में मैरिटल स्टेटस से मैं अनमैरिड हूँ तो मैंने यहाँ पर अनमैरिड कर दिया है। और यहाँ पर are you remustering candidates में आपको यहाँ पर नो पे ट्रिक लगा टिक लगाना है, क्योंकि दोस्तों ये रिमस्टरिंग कैंडिडेट उनके लिए होता है जो आर्मी में पहले से ही जॉब कर रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों ये डिटेल आपकी ऑटोमेटिकली भर जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी हाइट कर देनी है। जैसे दोस्तों आपको खुद तो पता ही होता है कि मेरी हाइट कितनी है। तो आप जैसे मेरी हाइट इस समय दोस्तों एक सौ बासठ सेंटीमीटर है और यहाँ पे जेंडर में मैंने मेल कर दिया, तो मैंने यहाँ पर एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट लिख के और ये पूरी डिटेल भर के यहाँ पर दोस्तों ये टिक रहने देना नॉन डिस्पेंशन कैटेगरी। उसके बाद में यहाँ पर चेक एलिजिबिलिटी पर आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप चेक एलिजिबिलिटी पर दोस्तों क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज खुल के सामने आ जाएगा। जैसे सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, इसलिए मैं दोबारा से इसके लिए आपको बता रहा हूँ, तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपने ये पूरा फॉर्म भर लिया और जैसे ही आप यहाँ पर चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो आप किस किस ट्रेड में भर्ती देखने के लिए एप्लीकेबल हैं वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ये टिक नहीं किया था, इसको मैं टिक कर देता हूँ और चेक एलिजिबिलिटी पर दोबारा से क्लिक करता हूँ। चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये देखिए खुल गया है हमारे सामने। अभी आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो आपके लिए सामने आएगा, यहाँ पर देखिएगा आपका रिजल्ट, मतलब आपके इस क्राइटेरिया में जो आपकी हाइट भरी है, आपने एज भरी है, उसके बाद में आपका जो क्वालिफिकेशन है उसमें आप किस की चीज़ किस ट्रेड की भर्ती देख सकते हैं, केवल सोल्जर क्लर्क और स्टोर कीपर की, ठीक है। तो आ, अगर आपके हाइट यहाँ पर दोस्तों होती एक सौ सत्तर सेंटीमीटर तो आप और भी ज़्यादा भर्ती, मतलब आपके सामने और भी ज़्यादा यहाँ पर कैटेगरीज आ जाती हैं, क्योंकि आपने अभी एक सौ बासठ सेंटीमीटर लिखा है इसलिए यहाँ पर आ गया कि आप केवल क्लर्क की भर्ती देखने के लिए एप्लीकेबल हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आ गई ऑटोमेटिकली कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट होना चाहिए, परसेंटेज क्या होने चाहिए। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्लर्क की भर्ती देखने के लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए, मतलब ट्वेल्थ पास, साइंस, मतलब आपके यहाँ पर सब्जेक्ट का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, आपके उसमें आर्ट, कॉमर्स, साइंस कोई सा भी सब्जेक्ट हो चलेगा, लेकिन आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है वो सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम किसी भी सब्जेक्ट में नहीं होना चाहिए और आपके पास में ट्वेल्थ में इंग्लिश होना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपका आ जाएगा एज लिमिट। एज लिमिट होगी आपकी साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक, मतलब आप साढ़े सत्रह से तेईस साल तक क्लर्क की भर्ती देख सकते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर हम कुछ हाइट को चेंज करके देखते हैं। जैसे अभी मैं यहाँ पर हाइट वैसे मेरी तो एक सौ बासठ सेंटीमीटर ही है, लेकिन यहाँ पर एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर कर देता हूँ और यहाँ पर करता हूँ फिर मैं क्लिक, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ देखेंगे कई सारे रिजल्ट आ जाएंगे कि मैं किस किस भर्ती के लिए एप्लीकेबल हूँ। यहाँ पर मैंने चेक एलिजिबिलिटी पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों काफ़ी सारी भर्ती के यहाँ पर सात, मतलब मैं सात सात ट्रेड में भर्ती देख सकता हूँ। सबसे पहले है सोल्जर जनरल ड्यूटी, उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल, उसके बाद में सोल्जर क्लर्क, नर्सिंग असिस्टेंट, उसके बाद में काफ़ी सारे सोल्जर ट्रेड्समैन, मतलब सभी का। और यहाँ से आप अगर आपके भर्ती इस एरिया में जहाँ पर जैसे आगरा है, आगरा यार में उसमें भर्ती हो रही होगी, एप्लीकेशन मांगी जा रही होंगी, तो यहीं पर आपको लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों आपको एक चीज़ और भी बता देना चाहता हूँ, जैसे आप अगर फीमेल हैं तो आपके लिए कितनी हाइट की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर फीमेल के हाइट के लिए मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि वो आपके लिए मैं बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए मैं ये बताने जा रहा हूँ कि अगर आप फीमेल हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक दूसरा फॉर्म भी इसके साथ में फिलअप करना पड़ेगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए कितनी हाइट की ज़रूरत है और आप किस किस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you for watching. तब तक के लिए नमस्कार।